Welcome to exam Sahpathi. आज के इस class में हम लोग Thomas Hobbes के संप्रभुता पर विचार और हॉब्स की विचारधारा में जो व्यक्तिवाद की झलक प्राप्त होती है उसके बारे में बात करेंगे। उम्मीद करता हूं कि आप लोग पिछला वीडियो देखे होंगे जो आपका सामाजिक समझौता का सिद्धांत था, क्योंकि अगर आपने उसे देखा है तो आप संप्रभुता पर हॉब्स के विचार को अच्छी तरह से समझ पाएंगे। और अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप पिछला वीडियो प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, उसके बाद आप लोग ये वीडियो देखिएगा। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं इसे। और सबसे पहले देखते हैं संप्रभुता पर हॉब्स के क्या विचार थे। तो हॉब्स को संप्रभुता के सिद्धांत का प्रथम प्रामाणिक व्याख्याता माना जाता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या बात कर रहे हैं, संप्रभुता टॉपिक की बात नहीं कर रहे हैं, जबकि संप्रभुता पर हॉब्स के क्या विचार थे इसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, संप्रभुता एक अलग से टॉपिक है। तो अगर आपसे संप्रभुता के बारे में पूछा जाए कि संप्रभुता शब्द सबसे पहले किसने दिया था, तो वो दिया था आपके जीन बोंदा ने, ठीक है ना, या फिर ज्या बोंदा इनको बोला जाता है। तो जीन बोंदा ने जो है सबसे पहले संप्रभुता शब्द का प्रयोग किया था। ठीक, लेकिन यहाँ पर जो है एक अलग से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है कि संप्रभुता के सिद्धांत का प्रथम प्रामाणिक व्याख्याता जो है ये किसे माना जाता है, तो वो जो है Thomas Hobbes को माना जाता है। ठीक है, तो ये आप पॉइंट याद रखेंगे। हॉब्स संप्रभु का पद उस व्यक्ति या समूह को देता है जिसे कि लोगों ने अपने अधिकार हस्तांतरित किया था। तो अभी आपको कल बताया गया था कि आ, जो है अधिकार किसे प्रदान किए गए थे, तो अधिकार जो है सामाजिक समझौता सिद्धांत में किसी एक जो है व्यक्ति या फिर व्यक्ति समूह को प्रदान किए गए थे। ठीक है ना, तो उसी को जो है हॉब्स ने संप्रभु कहा है, यानी कि जिस व्यक्ति को सभी ने अपने अधिकार प्रदान कर दिए थे वही जो है संप्रभु जो है है ठीक है ना, सामाजिक समझौता सिद्धांत के बाद। हॉब्स निरंकुश प्रभुसत्ता का समर्थन करता है। तो इसमें क्या था कि निरंकुश प्रभुसत्ता प्रदान कर दी गई थी, यानी कि सब लोगों ने अपने सारे अधिकार किसे प्रदान कर दिए थे, तो वो प्रदान कर दिए थे एक जो है व्यक्ति या फिर व्यक्ति समूह को, जिसे जो है हॉब्स ने संप्रभु कहा है। ठीक है, संप्रभु का पद उसे ही दिया है। ओके, तो हॉब्स जो है इसे सामाजिक सुरक्षा और व्यक्ति के कल्याण के लिए आवश्यक मानता है, यानी कि निरंकुश संप्रभुता को जो है हॉब्स, जो व्यक्तियों में अभी आपने देखा था कि उनके बीच में निरंतर संघर्ष चल रहा था, तो इसीलिए समाज की सुरक्षा के लिए और व्यक्तियों के कल्याण के लिए निरंकुश संप्रभुता का समर्थन किसने किया है, हॉब्स ने किया है। ठीक है, हॉब्स के लिए संप्रभुता राजनीतिक जीवन का एक आधारभूत तथ्य है। जहां कहीं भी नागरिक या फिर राजनीतिक समाज पाया जाता है वहां संप्रभुता होनी चाहिए। ये हॉब्स का कहना है कि जहां कहीं भी नागरिक या फिर राजनीतिक समाज होगा वहां पर संप्रभुता होनी चाहिए। ये आपके हॉब्स के विचार हैं। ठीक है ना, इसीलिए संप्रभुता को राजनीतिक जीवन का एक आधारभूत जो है तथ्य कहा जाता है, एक बेस, बेसिक फैक्टर बोला जाता है संप्रभुता को राजनीतिक जीवन का। ठीक है ना, किसने कहा है, तो वो हॉब्स ने कहा। अब हम लोग देख लेते हैं हॉब्स के संप्रभुता की धारणा की कुछ विशेषताएं। कौन कौन सी विशेषताएं इन्होंने स्पष्ट की हैं हॉब्स ने।
पहला क्या है? संप्रभु समस्त विधेयात्मक कानूनों का स्रोत होता है। तो जो आपकी ये फर्स्ट लाइन है, जिस तरह से यहाँ पे है संप्रभुता सीमित होती है, तो ये ब्लू वाला इसी तरह से आपके एग्जाम में अगर पूछा जाएगा तो ये आपके हेडिंग्स ही आप इस पूछी जाती हैं, ठीक है ना, कि संप्रभुता के हॉब्स पर विचार इनमें से कौन से नहीं है या फिर कौन से हैं। तो इस तरह से आप ये आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद वाली बातें जो लिखी हैं वो आपको समझाने के लिए मैंने लिखी हैं। तो संप्रभु समस्त विधेयात्मक कानूनों का स्रोत होता है। इसका अर्थ क्या है कि जो संप्रभुता का सार इस बात में है कि किसी व्यक्ति समूह को समस्त समाज की ओर से यह निर्णय करने का अधिकार हो कि समाज की शांति और सुरक्षा के लिए क्या करना उचित है। तो जो भी कानून होंगे वो कौन निर्धारित करेगा? वो जो आपका संप्रभु व्यक्ति जो है, जिसमें सारे जो है शक्तियाँ समाहित कर दी गई हैं, वही जो है इसका निर्णय करेगा कि समाज में शांति और सुरक्षा के लिए क्या करना उचित है, ठीक है ना। इसीलिए जो है संप्रभु को सभी प्रकार के विधेयात्मक कानूनों का स्रोत माना गया है। किसने माना है? तो ये हॉब्स ने माना है, ठीक है ना। और ये कथन आपसे कई बार पूछा गया है, ये हॉब्स का कथन आप याद रखेंगे, हॉब्स से संबंधित संप्रभु के आदेश ही कानून है, ठीक है। इसके अलावा ये भी कथन आपसे पूछा गया है, वास्तविक कानून उसका आदेश है जिसे दूसरों को आदेश देने का अधिकार प्राप्त है, यानी कि किसे, वो जो संप्रभु व्यक्ति है उसका आदेश है ये वास्तविक कानून, ठीक है ना। इसी जो है संप्रभु को दूसरों को आदेश देने का अधिकार आपका प्राप्त है। ये किसने कहा है? ये हॉब्स ने कहा है। और संप्रभु के आदेश ही कानून है, ये आपसे कई बार पूछा गया है अलग अलग एग्जाम में, तो ये भी आप याद रखना, ये भी हॉब्स का ही कथन है। अगला हमारा पॉइंट है संप्रभुता असीमित होती है। इसका अर्थ क्या है? संप्रभुताधारी ईश्वरीय प्राकृतिक, संप्रभुताधारी का मतलब वो जिसे जो है संप्रभुता प्रदान की गई है, वो ईश्वरीय प्राकृतिक या अन्य किसी भी कानून से बाध्य नहीं है, ठीक है ना। क्योंकि इसी के जो ये जो आदेश देता है वही जब कानून बन जाता है तो इसके ऊपर कोई कानून, यानी कि जो संप्रभु व्यक्ति है उसके ऊपर कोई कानून लाग, लागू नहीं होता है। संप्रभुता पूर्णतया असीमित और निरंकुश है। संप्रभु जब चाहे व्यक्ति से उसकी संपत्ति भी ले सकता है, ठीक है ना। तो ये भी आप देख रहे हैं कि संप्रभु जब चाहे व्यक्ति से उसकी संपत्ति भी ले सकता है, इसीलिए संप्रभुता को पूरा निरंकुश कहा गया है और इस संप्रभुता जो है असीमित तरीके से प्रदान कर देता है। कौन? हॉब्स जो है संप्रभुता को असीमित तरीके से प्रदान कर देता है, ठीक है। अब देखते हैं अगला पॉइंट, संप्रभु प्रशासनिक शक्तियों का एकमात्र स्रोत होता है। तो जो आपका संप्रभु है, यानी कि जिसको संप्रभुता प्रदान की गई है, वो प्रशासनिक शक्तियों का एकमात्र स्रोत होता है। इसका अर्थ क्या? वह प्रशासनिक पदाधिकारियों की नियुक्ति करेगा, यानी कि जो संप्रभु होगा जिसे सारे अधिकार प्राप्त हैं, वो प्रशासनिक अधिकारियों की नियुक्ति करेगा, उनका श्रेणीकरण भी करता है, समस्त अधिकारी उसके द्वारा प्रदान की गई शक्तियों का उपयोग भी करते हैं, ठीक है ना। तो ये सारी जो आपकी प्रशासनिक पदाधिकारी हैं, इन सबसे संबंधित निर्णय कौन लेगा? तो वो भी आपका कौन ले रहा है? संप्रभु ले रहा है, ठीक है। इसीलिए इसे प्रशासनिक शक्तियों का एकमात्र स्रोत कहा गया।
राजकीय कानून संप्रभु की आज्ञाएँ मात्र हैं और वह उनसे ऊपर है। तो कल ही आपको बताया गया था कि जो आपका समझौता हुआ था, ठीक है ना, लोगों के बीच में जो समझौता हुआ था, उसमें जो आपका जो आपका संप्रभु था वो उससे अलग था, ठीक है ना, उसके ऊपर वो समझौता लागू नहीं होता है, ठीक। तो ये जो आपके कानून हैं ये किसके आदेश हैं? ये सारे सारे जो है संप्रभु के आदेश हैं, हॉब्स ने कहा है, और वह उनसे ऊपर, यानी कि जो संप्रभु है वो जो है इनसे ऊपर है, इन कानूनों से ऊपर है, ठीक है। तो कल ही आपको बताया गया था कि समझौते का पार्ट जो है वो आपका जो संप्रभु व्यक्ति है, ठीक है, वो समझौते का पार्ट नहीं है, यानी कि जो शासक है वो समझौते का पार्ट नहीं था। केवल जो है समझौता किसके बीच हुआ था, वो केवल जो आपके प्राकृतिक अवस्था के जो व्यक्ति थे उनके बीच समझौता हुआ था। अगला हमारा है संप्रभु न्याय का एकमात्र स्रोत है। तो संप्रभु को न्याय का स्रोत और जो न्यायाधीश होते हैं उनको सिंहासन के नीचे का सिंह कह करके हॉब्स ने न्यायिक स्वतंत्रता के सिद्धांत का खंडन किया है। तो जो शासक है यानी कि जो संप्रभु है उसे न्याय का स्रोत बताया गया, किसके द्वारा? हॉब्स के द्वारा। और जो न्यायाधीश थे उन्हें कहा गया कि ये सिंहासन के नीचे के सिंह हैं, ठीक है ना। तो ये जो है हॉब्स ने कहा है, ये भी आप पॉइंट याद रखेंगे। हॉब्स की विचारधारा में शक्ति विभाजन तथा नियंत्रण एवं संतुलन के लिए कोई स्थान नहीं है। तो शक्ति विभाजन, नियंत्रण, संतुलन क्या होता है? जैसे कि आपका व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में अलग अलग कार्य का विभाजन कर दिया जाए, तो ऐसी कोई जो है अवधारणा नहीं है, ठीक है। इन सबका कोई स्थान नहीं है हॉब्स की विचारधारा में, क्योंकि हॉब्स ने ये सारी शक्तियाँ किसे प्रदान कर दी हैं? ये केवल एक व्यक्ति को प्रदान कर दी हैं, ठीक है। वही सारे निर्णय लेगा, वही न्याय भी कर रहा है, वही अधिकार भी दे रहा है, वही आपका कानून भी बना रहा है, ठीक है, सब कुछ वही कर रहा है, पदाधिकारियों की नियुक्ति भी वही कर रहा है। हॉब्स की विचारधारा में ये तो आपने देखा, संप्रभु ही कानूनों की व्याख्याता भी है, ठीक है। अभी आपने, आप लोग आपके आज के संविधान में जानते हैं कि कानूनों की व्याख्याता कौन होती है, तो आपकी न्यायपालिका होती है। लेकिन यहाँ पर जो संप्रभु है वही जो है कानूनों के व्याख्याता भी है, ये भी आप पॉइंट याद रखेंगे। अधिकार केवल संप्रभु में निहित होंगे, तो जो भी अधिकार जो होते हैं वो कौन प्रदान करेगा? वो संप्रभु ही प्रदान करेगा लोगों को, ठीक है ना, ये भी आपका पॉइंट है। हॉब्स ने राज्य में विद्यमान किसी भी व्यक्ति, किसी भी व्यक्ति, किसी भी परिवार, चर्च या अन्य किसी समुदाय के अधिकार का एकमात्र स्रोत किसको माना है? संप्रभु को माना है। यानी कि जो संप्रभु है वही अधिकार का डिसाइड करेगा, ठीक है। जो कुछ भी अधिकार या स्वतंत्रता राज्य नागरिकों को स्वेच्छा से दे, नागरिकों को केवल वे ही अधिकार प्राप्त हो सकते हैं, ठीक है ना। तो सारे अधिकारों का भी जो निर्धारण कर रहा है, कौन कर रहा है? वो संप्रभु ही कर रहा है। जो भी अधिकार ये अपने मन से दे देता है नागरिकों को, ठीक है, वही जो है नागरिकों को केवल प्राप्त हो सकते हैं। यद्यपि हॉब्स का एक अपवाद, अपवाद क्या है? अपवाद जो है आपका जो आत्मसुरक्षा का अधिकार है ये आपका एक अपवाद है, इसको भी हम लोग व्यक्तिवाद वाले में समझेंगे, ठीक है ना, कि ऐसा क्यों जो है जब सारे अधिकार जो है केवल जो अधिकार दे रहा है संप्रभु वही सब यूज कर रहे हैं, लेकिन आत्मसुरक्षा अधिकार के लिए जो है ये एक अपवाद के तरी-, तरीके से है। इसमें जो है हॉब्स ने लोगों को ये कहा है कि अगर आप राज्य आपकी सुरक्षा नहीं कर पा रहा है तो आप जो है संप्रभु के आदेशों को मानने से इनकार कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये एक आत्मसुरक्षा का जो अधिकार है ये एक अपवाद के रूप में है और इसे भी हा-, हॉब्स ने जो है स्वीकार किया है और ये कम से कम कई बार पूछा गया है आपसे, ठीक है। तो ये आप जरूर याद रखना, अपवाद वाले क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो आत्मसुरक्षा का अधिकार एक प्राकृतिक अधिकार है, आपको पता है, कल बताया गया था आपको। अगला हमारा है युद्ध और शांति का निर्णायक कौन होता है? वो आपका संप्रभु ही होता है। यानी कि युद्ध किससे करना है, किसके साथ संधि करनी है, इसका निर्णय, इसका निर्णय कौन करेगा? तो वो जो आपका संप्रभु है वही निर्णय करेगा। संप्रभुता अविभाज्य और अदेय है, ठीक है। जो संप्रभुता जिसे प्रदान कर दी गई है उसे बांटा नहीं जा सकता है, वो किसी और को जो है स्थानांतरित नहीं किया जा सकता है। तो संप्रभुताधारी यानी कि जिसको संप्रभुता प्राप्त है वो संप्रभुता का कोई भी गुण अन्य किसी को हस्तांतरित नहीं कर सकता, ठीक है। तो संप्रभुता जिसे प्राप्त है वो किसी को भी जो है हस्तांतरित नहीं कर सकता अपना गुण और उसे बांट भी नहीं सकता, ठीक। तो ये भी आप पॉइंट याद रखेंगे कि सम, हॉब्स के लिए संप्रभुता अविभाज्य और अदेय है। राज्य में संप्रभुता का क्षेत्राधिकार सर्वव्यापी है। राज्य में संप्रभुता का क्षेत्राधिकार सर्वव्यापी है, इसका क्या अर्थ है कि कोई भी व्यक्ति या समुदाय इससे मुक्ति का दावा नहीं कर सकता, ठीक। यानी कि जो है ये जो आपके संप्रभुता है, ये सारे जितने लोगों ने आपने आपका क्या किया था, सामाजिक समझौता करके राज्य का निर्माण किया था, उन सभी के ऊपर उसके अंदर जो समुदाय हैं, व्यक्ति हैं, सबके ऊपर ये संप्रभुता लागू होगी। उससे मुक्ति का दावा कोई नहीं कर सकता कि मेरे ऊपर ये संप्रभुता लागू नहीं होगी। केवल वो एक जो है अपवाद है, वो है आत्मरक्षा का अधिकार। अगर जो है राज्य आपके आत्मरक्षा के अधिकार को जो है हनन करती है या फिर आपके प्राणों को नुकसान पहुंचाती है, तब जो है आपके प्राणों को राज्य से अगर नुकसान है तब जो है आप उसके आदेशों को मानने से मना कर सकते हैं। केवल एक जो है अपवाद है। इस प्रकार हॉब्स ने शासक को सभी परंपरागत प्रतिबंधों से मुक्त करके संप्रभु का प्रतिपादन किया है। यानी कि शासक के ऊपर कोई भी जो है प्रतिबंध लागू नहीं थे, शासक ही सारे नियम कानून बना रहा है, ठीक है ना। जो विधि, शुभ अशुभ, प्रशासन, अधिकार, न्याय और नैतिकता युद्ध और शांति का एकमात्र स्रोत है। तो कोई भी आपका कानून बनाना हो, कुछ भी शुभ अशुभ है, कोई भी प्रशासन प्रशासन से संबंधित चीज़ें हैं, लोगों को क्या अधिकार दिए जाएंगे, न्याय का स्रोत कौन होगा, नैतिकता या फिर युद्ध किसके साथ होगा, किसके साथ संधि होगी, इन सब का एकमात्र स्रोत कौन है? तो वो आपका संप्रभु ही है, ठीक है ना। जो आपका शासक है, जो आपका संप्रभु है, वही जो है इन सब का एकमात्र स्रोत है। तो ये आपके कौन से विचार थे? ये आपके संप्रभुता के विचार थे। संप्रभुता पर विचार थे किसके? हॉब्स के, ठीक है ना।
अब हम लोग देखेंगे क्या, अब हम लोग देखेंगे व्यक्तिवाद के बारे में, लेकिन इससे, इसके पहले जो है एक कथन है जो आपसे कई बार एग्जाम में पूछा गया है, मैंने यहाँ पे शामिल कर लिया है। ये आपके क्लेरेंडन जो है ये भी एक विचारक थे, इन्होंने हॉब्स की पुस्तक आपको बताया गया था कि leviathan हॉब्स की पुस्तक है। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि leviathan जो है किस सन में लिखी गई थी, आपको ईयर बताना है, क्योंकि आपसे एग्जाम में ईयर भी पूछा जा चुका है, कई बार पूछा जा चुका है, एक बार नहीं। तो leviathan को जो है किस वर्ष लिखा, किस वर्ष प्रकाशित किया गया था, ये आप कमेंट करके बताएंगे। कमेंट्स आप लोग कर दिया कीजिए अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं, ठीक है ना। वीडियो अगर आपको पसंद भी आ रहा हो तो आप कुछ ना कुछ कमेंट कर दिया कीजिए। कमेंट्स आप कोई भी चीज़ आप लिख दिया कीजिए ज़रूर, ठीक है ना। कमेंट्स आपका ज़रूरी है और अपने दोस्तों तक इसे शेयर कर दिया कीजिए। अब वो देखे या ना देखे वो अलग बात है, लेकिन आप लोग वीडियो जो है सेंड कर दिया कीजिए अपने दोस्तों तक, ताकि ये वीडियो बढ़े हैं, ठीक है ना। आप देख रहे हैं कि व्यू इसमें काफ़ी कम आते हैं। तो क्या था कि क्लेरेंडन ने leviathan को ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में जला दिया और ये कहा कि इस प्रकार की युक्तियों से राजतंत्र का समर्थन करने वाला हॉब्स यदि उत्पन्न ही ना होता तो अच्छा था, ठीक है ना। तो अभी आपने देखा कि जो आपका, अ, संप्रभुता था, इसमें सारे अधिकार इसने जो है राजतंत्र को ही प्रदान कर दिए, ठीक है ना, कि जो शासक होगा वही निरंकुश है, उस वही सारे अधिकार लेगा, वही सब कुछ करेगा। इसी से जो है क्षुब्ध था क्लेरेंडन, इसीलिए इसने कहा कि इस तरह की युक्तियों से राजतंत्र का समर्थन करने वाला जो हॉब्स था, यदि ये पैदा ही ना हुआ होता तो ज़्यादा अच्छा था, ठीक है। और इसने जो है इसकी पुस्तक को, leviathan को ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में जला दिया था। प्रोफेसर वाहन का विचार है कि जहाँ तक राजनीतिक चिंतन के सजीव विकास का प्रश्न है, leviathan एक प्रभावहीन और परिमाणहीन निष्फल ग्रंथ रहा है। ये किसने कहा है? ये प्रोफेसर वाहन ने कहा है। किसके बारे में कहा है? तो leviathan के बारे में कहा है, जो कि आपके हॉब्स की पुस्तक है, ठीक है ना। तो अब देखते हैं हम लोग हॉब्स की विचारधारा में व्यक्तिवाद की झलक कहाँ पे है। व्यक्तिवाद होता क्या है? तो व्यक्तिवाद एक जो है मूल धारणा क्या है व्यक्तिवाद की, कि जो भी आपके संघ हैं, जो भी समुदाय हैं या फिर कोई भी संस्था या फिर राज्य है, वे व्यक्तियों के द्वारा ही निर्मित हैं। यानी कि इन व्यक्तिवाद की ये धारणा है, मतलब कि व्यक्तिवाद एक अलग से टॉपिक है, ठीक है। तो व्यक्तिवाद में क्या है कि अगर आपका कोई संघ, समुदाय या फिर राज्य है, इन सबका निर्माण किसने किया है? तो व्यक्तियों ने किया है, अपने उपयोग के लिए किया है, ठीक है ना। व्यक्ति ही उनकी एक इकाई है। इस दृष्टिकोण से जो व्यक्ति है वो साध्य है और राज्य जो है साधन मात्र है। तो व्यक्तिवाद क्या मानता है? व्यक्तिवाद जो है वो राज्य को साधन मानता है और व्यक्ति को साध्य मानता है। तो साध्य क्या होता है? साध्य जो होता है वो साधन का उपयोग करता है, यानी कि व्यक्ति ने राज्य का, व्यक्ति राज्य का उपयोग करता है, व्यक्ति ने राज्य को अपने लिए बनाया है, ठीक है। ये व्यक्तिवाद की धारणा है। अतः व्यक्ति की जो बुराई भलाई है, सुख दुख है, इन सबको राज्य या अनुसमुदाय की बुराई भलाई या फिर सुख दुख समझा जाना चाहिए, यानी कि जो आपका व्यक्ति का जो समस्याएँ हैं वो आपका ऊपर रखनी है, ठीक है। अगर व्यक्ति के साथ बुरा हो रहा है, भला हो रहा है, तो आप समझ लो कि राज्य के साथ भी बुरा हो रहा है, भला हो रहा है, ठीक है ना। तो यानी कि व्यक्ति का जो साधन, व्यक्ति की जो आपकी समस्याएँ हैं वो आपकी सर्वोपरि रखना है, ठीक है। व्यक्ति इसमें सर्वोपरि होता है व्यक्तिवाद की धारणा में, ओके। इस दृष्टि से हॉब्स जो है पूर्णतः व्यक्तिवादी है। अभी नीचे इसके धारणाओं को देखेंगे, किन किन धारणाओं से ऐसा जो है प्रतीत होता है कि इसके विचारों में व्यक्तिवाद व्यक्तिवाद की भी झलक मिलती है, और ये भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है ना। व्यक्तियों के निजी हित का योग ही सामाजिक हित है, ये भी कथन आप ध्यान रखिएगा। किससे संबंधित है? हॉब्स से संबंधित है। व्यक्तियों के निजी हित का योग ही क्या है? सामाजिक हित, यानी कि एक एक व्यक्ति का अगर हित होगा, ठीक है ना, एक एक व्यक्ति का हित होगा तो इससे जो है एक समाज का हित होगा, ठीक है, क्योंकि व्यक्ति समाज में ही आपका व्यक्ति रहता है। हॉब्स की विचारधारा में व्यक्तिवाद निम्न रूप, निम्नलिखित रूपों में देखा जा सकता है। तो कौन-कौन से रूप में देखा जा सकता है? पहला जो है मानव स्वभाव संबंधी धारणा। तो मानव स्वभाव आपको कल बताया गया था जब आपका सामाजिक समझौता सिद्धांत वाला टॉपिक चल रहा था, तो क्योंकि हॉब्स जो है आप सब जानते हैं कि व्यक्ति को क्या मानता है, एक असामाजिक प्राणी मानता है। क्यों मानता है? क्योंकि आपने देखा था कि वो आपका क्या करता है, एक दूसरे से ईर्ष्या करता है, एक दूसरे से युद्ध करता रहता है, ठीक है, वो आत्मकेंद्रित है, ठीक है, मनोवेग, अहम और लोभ से अपने प्रेरित रहता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये आपका व्यक्तिवाद से संबंधित ये आपकी इसकी पहली धारणा है जो इसने मानव स्वभाव का चित्रण किया था, ठीक। तो मानव स्वभाव संबंधी धारणा, और ये भी आप याद रखना कि हॉब्स व्यक्ति को किस तरह का प्राणी मानता है, तो एक असामाजिक प्राणी मानता है, ठीक है। पहले उन लोगों के बीच में युद्ध था, बाद में उन्होंने सामाजिक समझौता करके एक समाज का निर्माण किया। राज्य एक कृत्रिम संस्था है, तो कृत्रिम संस्था क्यों कहा जाता है राज्य को? अगर कृत्रिम संस्था कहा जा रहा है इसका मतलब लोगों ने उसका निर्माण किया है। प्राकृतिक संस्था अगर होती तो क्या होता कि राज्य का निर्माण अपने आप हुआ है, लेकिन यहाँ पे आपने देखा कि राज्य का निर्माण अपने आप नहीं हुआ, लोगों ने मिल करके राज्य का निर्माण किया, ठीक है ना। कई लोगों ने मिल करके एक सामाजिक समझौता किया और राज्य का निर्माण किया, अपने अधिकारों को किसी शासक को सौंपा। तो इससे क्या हुआ कि राज्य एक कृत्रिम संस्था है, यानी कि राज्य का निर्माण किया गया लोगों के द्वारा। हॉब्स एक समझौतावादी विचारक है और उसके अनुसार राज्य एक कृत्रिम संस्था है जिसका निर्माण सामाजिक समझौते के आधार पर हुआ। तो सामाजिक समझौते के आधार पर लोगों ने इसका निर्माण किया, इसीलिए इसे कृत्रिम संस्था कहा जा रहा है, ठीक है। ये भी आपकी व्यक्तिवादता, व्यक्तिवादता की झलक है एक। राज्य साधन है व्यक्ति साध्य, तो राज्य का जो है, राज्य जो है वो व्यक्ति के लिए है। राज्य को व्यक्ति ने अपने उपयोग के लिए बनाया, अपने सुरक्षा के लिए बनाया है, ठीक है ना। व्यक्ति जो है ये राज्य के लिए नहीं है, यानी कि राज्य जो आपका बनाया गया है ये व्यक्ति के कल्याण के लिए है, व्यक्ति की सुरक्षा के लिए बनाया गया है, ठीक है। व्यक्ति जो है ये राज्य के लिए नहीं है, ये आप याद रखिएगा।
राज्य का अस्तित्व व्यक्ति के जीवन और संपत्ति की सुरक्षा के लिए है। ठीक, यही आपको बताया गया कि राज्य क्यों बनाया गया, व्यक्ति के जीवन की सुरक्षा के लिए, व्यक्ति के संपत्ति की सुरक्षा के लिए, इसके लिए राज्य का निर्माण किया गया, वरना सब लोग आपस में क्या कर रहे थे, लड़ भिड़ रहे थे, ठीक है ना। राज्य को, व्यक्ति को राज्य के प्रतिरोध का अधिकार दिया है, किसने दिया? तो ये दिया है हॉब्स ने, और यही आपका भी आपने आपको ऊपर बताया गया कि अभी आप देखेंगे नीचे, हॉब्स जो है ये आत्मरक्षा के अधिकार को प्राकृतिक अधिकार मानता है। कई बार आपसे पूछा गया कि हॉब्स ने प्राकृतिक अधिकार किसे माना है, तो ये आत्मरक्षा का अधिकार है, इसी को हॉब्स ने प्राकृतिक अधिकार माना है। यदि संप्रभु राज्य यानी कि जो संप्रभु राज्य है जिसको संप्रभुता प्रदान की गई है, वो व्यक्ति के आत्मरक्षा के अधिकार पर आघात पहुंचाता है तो व्यक्ति उसके आदेशों की अवज्ञा कर सकता है। ठीक है, यहाँ पर भी व्यक्तिवादता पूरी तरीके से आपकी झलक झलकती है कि व्यक्ति को यह अधिकार दिया गया है कि यदि रा, राज्य जो है उसके आत्मरक्षा के अधिकार पर आघात पहुंचाता है तो जो है व्यक्ति राज्य के आदेशों की अवज्ञा कर सकता है, यानी कि उसके नियम कानून को वो मानने से इनकार कर सकता है। व्यक्ति जो है वो सेना में भर्ती होने से मना कर सकता है, क्योंकि सेना में जाने से उसके जान को खतरा हो सकता है, तो ये भी आपका आत्मरक्षा का ही अधिकार है। तो वो जो है अपने आत्मरक्षा के लिए क्या करेगा कि मैं मरना नहीं चाहता, मुझे सेना में नहीं जाना है, ठीक है ना, तो सेना में भर्ती होने से भी मना कर सकता है व्यक्ति। ये भी हॉब्स का जो है विचार है। और अगला अगला क्या है, व्यक्ति राज्य की शेष आज्ञा का पालन तभी कर सकता है जब तक राज्य में व्यक्ति के जीवन व्यक्ति की जीवन की रक्षा करने का सामर्थ्य हो। यानी कि अगर राज्य जो है व्यक्ति के जीवन की रक्षा करने का सामर्थ्य नहीं है, व्यक्ति के जीवन की रक्षा नहीं कर सकता है, तो व्यक्ति जो है वो उसके आदेशों की, राज्य के आदेशों की अवज्ञा कर सकता है। ठीक है, तो व्यक्ति जो है राज्य की किसी भी आज्ञा का पालन तभी करेगा जब राज्य जो है वो व्यक्ति के जीवन की रक्षा करने में सामर्थ्य हो। ठीक है, व्यक्ति को राज्य के विरोध का अधिकार भी उसे व्यक्तिवाद की दिशा में ले जाता है। ठीक, तो ये भी आपने देखा कि व्यक्तिवाद इसमें भी जो है आपका व्यक्तियों से संबंधित ही, व्यक्तियों को, व्यक्तियों के हित के सर्व सर्वोपरि रखा गया है कि जो है वो राज्य का विरोध कर सकता है अगर जो है राज्य उसके आत्मरक्षा के अधिकार को आघात पहुंचाता है तो। तो ये हमारा जो है आज हॉब्स का टॉपिक ख़त्म हो गया। उम्मीद करता हूँ कि आप कमेंट जरूर करेंगे अगर आप वीडियो यहाँ तक देख रहे होंगे तो। वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप यहाँ पे नए हों, और वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कर दिया कीजिए, ठीक है ना, शेयर आप लोग ज़रूर कर दिया कीजिए। वीडियो को देखने के लिए, कुछ नया सीखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।